दक्षिणी कश्मीर के Anantnag के डोरू क्षेत्र के अरबल के रहने वाले government higher secondary school Doru के नवीं कक्षा के छात्र खुर्शीद अहमद इट्टू के बेटे समैस खुर्शीद ने हरियाणा में आयोजित राष्ट्रीय स्तर के Karate चैंपियनशिप में Gold Medal जीता। उनके पिता जो पेशे से ड्राइवर हैं, उन्होंने कहा कि ये परिवार और Anantnag जिले के लिए गर्व का क्षण है। घर पहुंचने पर उनका भव्य स्वागत किया गया।
वादी कश्मीर के नौजवानों में हुनर और काबिलियत की कोई कमी नहीं है। यहाँ के नौजवानों ने ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में, चाहे तालीम की बात करेंगे, चाहे खेलकूद के हवाले से अगर हम बात करेंगे, ऐसे में बहुत सारे नौजवानों ने बेहतरीन कारकर्दगी दिखाकर अपने न सिर्फ अपने वालिदैन का नाम बल्कि पूरे Jammu Kashmir का नाम रोशन कर दिया है। ऐसी एक मिसाल दक्षिण कश्मीर के Anantnag ज़िला के डोरू शाहबाद से एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखने वाले नौवीं जमात के तालिब इल्म रुमैस खुर्शीद ने कौमी सतह पर Karate चैम्पियनशिप में Gold Medal हासिल करके न सिर्फ अपने वालिदैन का नाम बल्कि पूरे जनूबी कश्मीर का नाम रोशन किया है। बात हम करेंगे उसी नौजवान तालिब इल्म से कि किस कैसे वो हरियाणा तक पहुँचे और हरियाणा तक पहुँचने में किन का ज़्यादातर इनको सपोर्ट रहा है, इन्हीं से बात करेंगे। अपना नाम बताइए।
मेरा नाम रमेश खुर्शीद है।
रुमैस, आपने हरियाणा में नेशनल लेवल पे Karate चैम्पियनशिप में Gold Medal हासिल किया है, तो क्या कहना चाहते हो, कितनी खुशी हुई है आपको?
मैं बहुत खुश हूँ, मैंने Gold Medal निकाला है Karate में। पहले मेरा सपोर्ट है पेरेंट्स का, दूसरा अपने कोच का, तीसरा नाइनटीन आर का, जिसने मुझे बहुत हेल्प की है।
तो न, जो ये Karate आप सीख रहे हो, आप कहाँ से सीख रहे हो और कितने कितना टाइम हुआ हुआ है आपको ये Karate सीखने में?
मुझे तीन साल हुए Karate सीखते हुए। मैं सीखता हूँ ब्राउन लाइन Karate एकेडमी वेरीनाग में, जो आमिर गुलजार डार के पास।
तो ज़्यादातर इस मुकाम तक पहुँचने में किन का सपोर्ट रहा है आपको?
ज़्यादातर रहा पेरेंट्स और कोच का, और ज़्यादातर सपोर्ट रहा नाइनटीन आर आर का।
फौज के उन्नीस आर आर का भी सपोर्ट रहा है आपको। रुमैस, आपसे एक बात कहना चाहता हूँ मैं, आप पढ़ाई भी करते हो, कौन से स्कूल में पढ़ते हो आप, किस क्लास में पढ़ते हो आप?
मैं गवर्नमेंट हाई सेकेंडरी में पढ़ता हूँ, डोरू शाहबाद, 9th class.
9th class के स्टूडेंट। एक बात और आपसे जानना चाहेंगे कि आप इस बात से बखूबी वाकिफ़ है कि आजकल आए रोज़ नौजवान लड़के लड़कियां, हमारे भाई बहन नशे की ओर ज़्यादातर मुब्तला होते जा रहे हैं, जिसको रोकने के लिए सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के साथ साथ पुलिस, फ़ौज बड़े बड़े सेमिनार और तक तकारीब का अहतमाम कर रहे हैं ताकि उन नौजवानों को मंशियात से दूर रखने के लिए खेलकूद की तरफ रागिब करे। उन्हें आपकी तरफ से क्या मैसेज रहेगी?
उनको मेरे तरफ से यही मैसेज, वो भी स्पोर्ट्स फील्ड में अपनी प्रैक्टिस फिटनेस में रहे, ड्रग्स की तरफ ना जाए। बाकी
जी, अपना नाम बताइए।
इकरा फारूक।
इकरा फारूक, आप रुमैस की क्या लगती हो?
कज़न।
आप कज़न हो इसकी। तो आपके कज़न ने हाल ही में हरियाणा में Gold Medal जीता है, तो कितनी खुशी हुई है आपके अंदर और क्या कहना चाहते हो आप?
हम बहुत ज़्यादा खुश हैं कि इसने Gold Medal जीता है। हम बहुत ज़्यादा प्राउड फील कर रहे हैं कि हमने सोचा ही नहीं था कि ये यहाँ तक पहुँचेगा, बट फिर भी इसने बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क की है। हम इसके सर से भी शुक्रगुजार करते हैं और उसके इनके पेरेंट से भी कि इन्होंने इसको सपोर्ट किया कि यहाँ तक पहुँच गया।
तो पेरेंट्स का इनको इस मुकाम तक पहुंचने में, Karate सीखने में अच्छा खासा सपोर्ट तो मिलता ही होगा।
जी बिल्कुल।
तो क्या तवक्को रखते हैं कि रुमैस जो है आपका कज़न जो है इससे आगे भी जा सके?
हाँ बिल्कुल, उम्मीद है कि ये इससे आगे भी बढ़ सके।
तो रुमैस को इस मुकाम तक पहुंचने के लिए क्या सरकार की तरफ से कोई आज तक हेल्प हुआ है?
जी नहीं।
एक बात आपसे कहना चाहेंगे कि आजकल ज़्यादातर आप आप भी इस बात से बखूबी है, ज़्यादातर नौजवान लड़के लड़कियां नशे की लत में मुब्तला होते जा रहे हैं, जिनको रोकने के लिए एडमिनिस्ट्रेशन के साथ साथ पुलिस, फ़ौज बड़े बड़े तकारीब का के साथ साथ सेमिनार का भी इनकाद किया करे ताकि उन नौजवान लड़के लड़कियों को मंशियात से दूर रखने के खातिर वो खेल कूद की तरफ उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा रागिब करे। तो उनके लिए क्या मैसेज रहेगी आपको?
मैं यही बोलना चाहती हूँ कि जैसे ये पहुँचा है कि ये कुछ ड्रग वग नहीं करता है, अगर ये भी उसमें मुलव्वस हो हो सकता है, मतलब होगा, तो ये इस मुकाम तक नहीं पहुँचा। मैं यही बोलना चाहती हूँ कि वो इन कामों से दूर रहे ताकि वो भी जैसे इसने आज Gold Medal जीता है वो भी ऐसे काम करे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे रुमैस खुर्शीद के कज़न इकरा, जिनका यही कहना है कि इन्होंने तो काफ़ी हार्डवर्क की है। रुमैस और इसके कज़न इकरा ने दीगर नौजवान लड़के लड़कियों को यही मैसेज दिया है कि वो पढ़ाई के साथ साथ खेलकूद की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा रागिब हो जाए और उन खेलकूद की सरगर्मी में हिस्सा लेकर अपने आप में तंदुरुस्ती पैदा कर सके, ताकि जो नौजवान लड़के लड़कियां नशे की लत में मुब्तला हो रहे हैं उन्हें उस चीज़ से रोकने के लिए इन्होंने सलाह दी है ताकि वो भी इस मुकाम तक पहुंच सके। The Earth News के लिए मैं शाहिलाल डूरू, Anantnag.